हमारे चैनल टीवी समचार 24 को अभी सब्सक्राइब करें और तुरंट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को भी दबाएं सदार शुकला पर हाल ही में रश्मी देशा इने बहुत बड़े बड़े बयान दिये हैं रश्मी ने क्या कुछ कहा है सदार्थ को लेकर चलिए आपको पूरी खबर बताते हैं लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल टीवी समचार 24 को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल उत्रण सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबादें सदार्थ को गए हुए अब काफी वक्त भी चुका है काफी समय के बाद रश्मी ने सदार्थ को लेकर कई सारी बाते की हाली में रश्मी ने सदार्थ के बारे में बाते करते हुए टूट गई उन्होंने खुलासा किया कि वो सद्धार्थ जो है वो अपने नियमों और शर्तों पर रहा करते थे रश्मी ने बताया कि मैंने खुद को बहुत मजबूत बना लिया था या फिर शायद हर्टलेस उन्होंने आगे ये भी कहा कि मेरी परसनल लाइफ में बहुत कुछ चल रहा था और सद्धार्थ के साथ जब मैंने शो किया था उसे मैंने बहुत करीब से जाना हमें एक दूसरे की काफी सारी बाते पता थी हमारी लड़ाई अलग वज़ा से होती थी और मैं हमेशा ही एक बात बोलती थी कि वो बड़ी सी बोड़ी के अंदर एक दस साल का बच्चा है वो ऐसा ही था और वो अपने नियम और शर्टों पर जिया करता था रश्मी देसाई ने आगे ये भी कहा कि विग बॉस के बात भी हमारी बात होती थी मैं देखती थी ये अच्छा कर रहा है हम जुड़े हुए थे हम अपनी चीजों को मैचुरिटी के साथ हैंडल कर रहे थे लोगों ने बहुत प्यार दिया और उतनी ही नफरत भी किया क्योंकि जो हमारे बीच की जर्णी थी वो हमारे तक ही सीमित थी ये रश्मी देसाई के कुछ पैयान थे आप कहाएना चाहेंगे और सब पर हमें नीजे कॉमेंट सेक्शन के जरी अपनी राये जरू बता हैं और इसी तुमापडेट्स के लिए जड़ी हमारे चैनल टीवी समाचार 24 के साथ चैनल को दुरन सब्सक्राइब कर दें बेल आइकन को भी जरूर दबा दें थाकि आप कोई भी अपडेट में इस ना कर सकें हमारे चैनल टीवी समाचार 24 को अभी सब्सक्राइब करें और लेटर सब्डेट्स के लिए बेल आइकन भी दबाएं